किंग खान, शाहरुख खान और साउथ के स्टार प्रभास में छिड़ गई जंग। स्टारों के तेवरों का बदल रहा रंग। दोनों कह रहे मेरी फिल्म देखने वाले दर्शकों को ना छीनो। एक ही तारीख के आसपास रिलीज हो गई दो बड़े स्टार की फिल्म, तो किंग खान शाहरुख का चढ़ गया पारा और फिर प्रभास को दे डाली धमकी। फिल्मी दुनिया के दो स्टार आपस में टकरा रहे हैं और कारण है दो फिल्मों का एक ही दिन पर जनता के सामने आना। और भी रोचक बात है कि दोनों सुपरस्टार हैं, जिसमें एक साउथ का स्टार है तो दूसरा बॉलीवुड का किंग खान। इस विवाद की मिली जानकारी के मुताबिक शाहरुख खान की dunki और प्रभास की सालार से एक दिन पहले रिलीज हुई थी। दोनों फिल्मों के बीच स्क्रीन को लेकर बहुत पहले से ही खींचतान मची हुई है। शाहरुख खान की dunki ने 21 दिसंबर को 30 करोड़ रुपए के कलेक्शन के साथ अच्छी शुरुआत कर लोगों का दिल जीत लिया, लेकिन यह शाहरुख खान की 2023 में ओपनिंग डे पर सबसे कम कमाई करने वाली फिल्म भी रही है। इसके पीछे कारण कुछ भी रहा हो, लेकिन एक बड़े जनाधार और खुद शाहरुख खान को लगता है कि उनकी इस कम कमाई के पीछे का कारण प्रभास की फिल्म सालार को मान रहे हैं और इन्हीं प्रभास की सालार फिल्म शाहरुख की dunki फिल्म को कड़ी चुनौती दे रही है। इसको लेकर सैकनिल्क की रिपोर्ट बताती है कि dunki ने पांच करोड़ रुपए से ज्यादा कमा लिए हैं। उम्मीद है कि फिल्म दिन के अंत तक करीब 25 करोड़ रुपए का कारोबार कर लेगी। dunki के पास कल तक ज्यादा स्क्रीन थे, लेकिन प्रभास की सालार को लेकर जबरदस्त माहौल है, जिसकी स्क्रीन की संख्या में भी इजाफा हुआ है। इन फिल्मों को लेकर चर्चाएं हैं कि सालार ने एडवांस टिकट बुकिंग से पहले ही 90 करोड़ रुपए कमा लिए हैं। अनुमान है कि प्रभास की फिल्म ओपनिंग डे पर dunki के पहले दिन के कलेक्शन से दुगना कमाएगी, यानी सालार के पहले दिन का कलेक्शन लगभग 60 करोड़ रुपए रहने की उम्मीद जताई थी। dunki की अच्छी शुरुआत के बावजूद सालार से क्लैश के चलते इसकी टिकट बिक्री में गिरावट आने की संभावना है। जैसा कि शाहरुख की dunki 21 दिसंबर को रिलीज हुई थी, जिसकी कहानी चार दोस्तों की जिंदगी के इर्द गिर्द घूमती नजर आती है। तो वहीं प्रभास की सालार एक एक्शन से भरपूर फिल्म है, जिसे लेकर दर्शकों की राय भी सकारात्मक नजर आ रही है, जिससे वीकेंड पर इसकी टिकटों की बिक्री ज्यादा होगी या कम, ये देखना होगा। खबरों के मुताबिक टिकटिंग प्लेटफॉर्म का बयान है कि बीते एक घंटे में सालार के पचास हजार टिकट बिक चुके हैं। सालार में प्रभास के अलावा पृथ्वीराज सुकुमारन, श्रुति हासन ने अहम रोल निभाया है। वहीं dunki में शाहरुख खान के साथ तापसी पन्नू और विकी कौशल ने अभिनय किया है। वैसे फिलहाल आप इन दोनों में से कौन से स्टार की फिल्म देखना पसंद करेंगे, अपनी राय हमारे साथ साझा करें। साथ ही ये भी बताएं कि आपने अब तक प्रभास या शाहरुख की कौन सी ऐसी फिल्म देखी है जो मन को भा गई है। फिलहाल दोनों ही स्टार सिनेमा जगत के बड़े कलाकार माने जाते हैं। दोनों के ही दर्शकों की संख्या करोड़ों में है। दोनों में अंतर सिर्फ इतना है कि एक बॉलीवुड का बड़ा स्टार माना जाता है तो दूसरा साउथ का। लेकिन इस समय इन दोनों सिनेमा जगत के स्टार की सोशल मीडिया पर जोरों शोरों से चर्चा हो रही है। दोनों अभिनेता के प्रशंसक अपने अपने अभिनेता का झंडा ऊंचा करने में लगे हुए हैं, जिसमें से कोई प्रभास को सही बता रहा है तो कोई किंग खान शाहरुख खान को। Bureau report, PDN news.